जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 जुलाई और 28 जुलाई के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में क्या स्थितियां होंगी और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपकी शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, नौकरी, दुकान, आपका बिजनेस, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा, क्या योग बनेगा। 27 जुलाई की बात करते हैं। 27 जुलाई श्रावण मास शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि है और स्वाति नक्षत्र है। यहाँ ये साध्य नाम का योग बनेगा। ये सोमवार का दिन है। सोमवार का दिन ये श्रावण मास का चौथा सोमवार है। भगवान शिव का प्रिय दिन है। सूर्य इस दिन कर्क राशि में है, चंद्रमा इस दिन तुला राशि में है। इस दिन पूरा दिन रवि योग बनने वाला है। 28 जुलाई की बात करते हैं। 28 जुलाई श्रावण मास शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है जो कि सुबह से शुरू होगी और विशाखा नक्षत्र रहेगा। इस दिन शुभ नाम का योग बनेगा। ये मंगलवार का दिन है। श्रावण मास के जो मंगलवार के दिन होते हैं वो मंगला गौरी व्रत के लिए माने जाते हैं, यानी उन दिनों में माँ पार्वती के गौरी व्रत का मंगला गौरी स्वरूप की पूजा अर्चना होती है। ये दिन सुख सौभाग्य की प्राप्ति के लिए किया जाता है, प्रेम विवाह के लिए, मन चाही विवाह के लिए और दाम्पत्य जीवन में खुशियाँ लाने के लिए व्रत किया जाता है। तो आप भी इस दिन का फ़ायदा उठा सकते हैं। सूर्य कर्क राशि में और चंद्रमा शाम पाँच बजकर उन्नीस मिनट तक तुला राशि में रहेंगे। इस दिन भी पूरा दिन रवि योग बनने वाला है, यानी इन दोनों ही दिनों में पूरा दिन रवि योग रहेगा। अगर हम चंद्रमा की स्थिति की बात करें तो चंद्रमा दोनों दिनों में तुला राशि में यानी कि आपके लगन में विराजित होंगे। तुला राशि की ही हम बात कर रहे हैं। लगन में चंद्रमा किस तरह के फल देंगे आपको, कहाँ सावधानी रखनी है, कहाँ आपके लिए लाभ की स्थितियाँ बनेंगी, चलिए जानते हैं विस्तार से। तो देखिए, ये जो समय है ये एक तो आपके ऊपर काम ज़्यादा रह सकता है, काम का प्रेशर ज़्यादा हो सकता है, जिसकी वजह से आप शारीरिक तौर पर कुछ थकान महसूस कर सकते हैं। तो एक तो थोड़ा सा आराम करें, पौष्टिक आहार लाएं ताकि वो आपकी ऊर्जा के स्तर को बढ़ाए रखे, क्योंकि अपनी ऊर्जा के स्तर को उठाकर रखना बड़ा अहम है, तभी आप अपने कामों को बड़े ही अच्छे से कर पाते हैं। आपके मन में इन दो दिनों में जल्दी पैसा कमाने की तीव्र इच्छा आपके अंदर पनप सकती है और दोस्त और करीबी लोग मदद के लिए आपकी तरफ हाथ भी बढ़ाएंगे। चंद्रमा क्योंकि आपकी लगन में है तो आपका व्यक्तित्व प्रभावित होगा।
और आपका व्यक्तित्व प्रभावित होगा तो आपके अंदर कई तरह के बदलाव भी देखने को मिलेंगे और ये उन्हीं बदलावों का नतीजा है कि आप जल्दी से पैसा कमाने की इच्छा रखेंगे, जिससे आप लोगों की मदद लेते हुए भी दिखाई देंगे। लेकिन आपके ईमानदार और जिंदा दिल स्वभाव के कारण आपके अंदर वो जादुई शक्ति है जिससे आप हर इंसान को अपनी तरफ खींच सकते हैं। इस समय जो आप कुछ परेशानियां थी आपके लिए, जो आपके काम से जुड़ी हों चाहे आपके घर से जुड़ी हों, दोनों ही तरह की अगर किसी भी तरह की परेशानी थी संबंधित, तो इस समय शांत रहकर आप उस परेशानी को भी सुलझाएंगे। पूरी कोशिश करेंगे कि आप अपने काम और अपने घर दोनों में से किसी को भी नज़रअंदाज ना करें, दोनों में एक अच्छा सामंजस्य बनाकर चलें, जिससे आप खुद को भी अच्छा फील करा सकें और परिवार को भी। धैर्य और दृढ़ संकल्प आपकी पहचान बनेंगे। नम्र स्वभाव होगा, दृढ़ता से भरा, जो सबका मन जीत लेगा, ऑफिस में भी परिवार में भी। कुछ नहीं तो आप एक बहुत ही मजबूत इंसान के रूप में उभर कर सामने आएंगे और हर तरह की परिस्थिति को संभालने का आप हुनर भी रखते हैं और काबिलियत भी रखते हैं। ये समय किसी ऐसी दिशा में जाता हुआ प्रतीत भी हो रहा है जिसके बारे में आपने सोचा ना हो। परेशान ना हो, ये बदलाव बहुत अच्छे के लिए है। बस आप अपने पंख फैलाने के लिए तैयार हो जाएं। ये समय बदलाव का है और आपके लिए बदलाव ज़रूर आएगा। आप इस समय अपना काम भी बदल सकते हैं अगर बदलना चाहते हैं, और अपने काम की ओर अपना रुझान आप फिर ज़्यादा बढ़ा पाएंगे। अगर काम का प्रेशर ज़्यादा है, किसी काम की ज़्यादा होने से आप घिरे हुए हैं, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि सफलता के लिए एकाग्रचित होकर काम करना बहुत ज़रूरी है। हर तरह के तनाव को दूर करें। सफलता बहुत धीरे मिल रही है लेकिन मिलेगी, चिंता ना करें। बस उस स्थानों पर अपना ध्यान केंद्रित करें जहां भी आपको आगे बढ़ने के लिए अवसर प्राप्त होते हैं, क्योंकि जिस भी अवसर को आप खोते हैं बाद में आपके मन में ये पछतावा नहीं होना चाहिए कि काश ये अवसर मुझे मिला होता। इसीलिए हर अवसर का फ़ायदा आपको उठाना है। इस समय अगर निवेश किए जाते हैं तो वो बहुत अधिक फलदायक होंगे, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि अवसर का लाभ लेने से लेने के लिए आप अपना कार्य छोड़ दें या आप कहीं से कर्ज ले लें, आप कहीं से लोन ले लें, कर्ज में दब जाएं। अगर आपके पास है निवेश करने लायक तो ही आप निवेश करें। अपने कामों पर ज़्यादा ध्यान दें, नहीं तो अपनी पूंजी निवेश के बारे में ध्यान से सोचें और वह व्यवसाय करें जो आपके लिए मजबूत हो, जो मजबूत नींव रखने के लिए आपके लिए उपयुक्त हो। इन चीज़ों की तरफ आपको ज़्यादा ध्यान देना है।
देखिए, ज़मीन जायदाद से जुड़ा कोई भी कार्य जब हम करते हैं, कोई हम ज़मीन में पैसा लगाते हैं, प्रॉपर्टी में पैसा लगाते हैं, कोई व्यावसायिक प्रतिष्ठान आदि खरीदते हैं, तो उससे लाभ ज़्यादा होता है। क्योंकि इस प्रकार के जो बिजनेस हैं, जो प्रॉपर्टी से जुड़े बिजनेस करते हैं, इसमें बहुत अधिक फ़ायदा भी होता है, लेकिन रिस्क हर काम में भी होता है। इसलिए खरीदने बेचने का चलन तो आजकल काफ़ी व्यवहारिक हो गया है, तो अचानक से इसमें बड़ा लाभ होने की संभावनाएं होती हैं। तो यदि आपके पास ऐसी किसी संपत्ति को खरीदने का अवसर आ रहा है कि आपको लग रहा है कि हाँ उससे आपको अच्छा प्रॉफिट हो सकता है, तो आप जल्दी ही उस पर कोई ऐसा योजना बनाएं कि आप उसे खरीद सकें। आप लंबे अरसे से ज़मीन जायदाद, भवन जैसी ऐसी चल चल संपत्ति का विज्ञापन देख रहे हैं तो देर ना करें। अगर आप खरीद सकते हैं तो ज़रूर खरीदें, क्योंकि आने वाले भविष्य में उसका अच्छा फ़ायदा आपको देखने को मिल सकता है। और जो प्रॉपर्टी से जुड़े हुए काम करते हैं उनके लिए समय देखिए बहुत अनुकूल है। उनको इस समय काफ़ी लाभ मिलने की उम्मीदें हम कर सकते हैं। अच्छा लाभ इन दिनों उनको देखने को मिलेगा। इन दो दिनों को आपके लिए सबसे अच्छे दिनों में से एक कहा जा सकता है। दोनों ही दिन आपके लिए किसी बड़े निवेश में हाथ देने के लिए अच्छे हैं और वहाँ से अच्छा प्रॉफिट गेन करने के लिए बहुत अच्छे हैं। कार्यक्षेत्र पर किए गए प्रयास आने वाले दिनों में आपकी सफलता और प्रगति दोनों में योगदान करेंगे। आपका जीवन आनंद में रहेगा, आरामदायक रहेगा और कुछ खर्चे भी आप करते हुए दिख रहे हैं जो आप अपनी विलासिता के ऊपर खर्च कर सकते हैं। सामाजिक स्थिति अच्छी रहेगी। इस समय आपको काफ़ी संतुष्टि मिलेगी। आपकी सामाजिक स्थिति को आप बढ़ाएंगे और इस समय आपका ध्यान कुछ सामाजिक कार्यक्रमों की तरफ भी रहेगा। कुछ लोगों से मिलकर जो आपके सामाजिक रुतबे से जुड़े लोग हैं उनसे मिलकर कुछ कामों की भी आप यहाँ सोच विचार कर सकते हैं। ज़रूरी काम अगर कोई पेंडिंग पड़ा है तो उसमें दोस्तों को, भाइयों का भी सहयोग मिलेगा। जीवन में तरक्की मिलने से परिवार में खुशी का माहौल बना रहेगा। स्टूडेंट्स की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए दोनों ही दिन बहुत शानदार रहने वाले हैं। आप खुद को काफ़ी अच्छा फील भी करेंगे और काफ़ी अच्छा महसूस भी करेंगे। इस समय आपको दूसरे लोगों की मदद करने का मौका भी मिल सकता है। अगर आप मदद करने लायक हैं तो ज़रूर करें। कुछ नया काम करने की भी सोच सकते हैं। तो तुला राशि के लोगों के लिए समय काफ़ी अनुकूल है। प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन की अगर बात की जाए तो हो सकता है प्रेमी से आपकी कुछ दूरियां बढ़ें, तो चिंता ना करें, ये थोड़े समय के लिए ही है। ये थोड़ा तुनक मिजाजी की वजह से हो सकता है। तो किसी भी तरह की नकारात्मकता को अपने रास्ते में ना आने दें, ठंडे दिमाग से काम लें। अगर दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन आपके लिए यहाँ अच्छा दिख रहा है। आपका पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। परिवार के सभी सदस्यों के साथ आनंददायक समय आप व्यतीत करेंगे। अब हम बात करते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में कि इन दो दिनों में आपका स्वास्थ्य कैसा होगा।
तो स्वास्थ्य के प्रति आप सचेत भी रहेंगे और आप काफ़ी ऊर्जावान भी रहेंगे। लेकिन फिर भी अगर आपको कोई परेशानी होती है तो उसका समय पर आप उपचार ज़रूर कराएं। समय पर उपचार कराएंगे तो आपके लिए ये समय और अनुकूल रहेगा। पौष्टिक आहार ज़रूर लेते रहें, व्यायाम ज़रूर करते रहें। ये चीज़ें आपको मजबूत बनाती हैं, आपकी ऊर्जा को बनाए रखती हैं। देखिए, 27 जुलाई का जो दिन है वो सावन का चौथा सोमवार है और इस दिन आप दिन की शुरुआत भगवान शिव की आराधना करके शिवलिंग का जलाभिषेक, रुद्राभिषेक करके आप कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद एक सोमवार और बचेगा श्रावण मास का। तो इन श्रावण मास के सोमवार के आप पूरा फ़ायदा उठा सकते हैं, भगवान शिव की कृपा के पात्र बन सकते हैं। और 28 जुलाई मंगला गौरी व्रत है, तो मंगला गौरी व्रत अगर आप करना चाहते हैं तो पूरी विधि विधान से पूजा अर्चना करें, व्रत करें और अपनी सभी परेशानियों के आप छुटकारे की कामना भी करें। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।